ब्येस क्राइम इडिया न्यूज आपके सामने पेश कर रहा है भंडारा क्राइम वादाथ हर जुर्म से हम आपको कराएंगे ओकर आपके अपने चैनल पर दोजाना शाम साथ बजे तो देखना न भूलिए क्राइम वादाथ पहचान शिपा का चोरी करने के तैयारी कर रहे आरोपी के खिलाप गोबरवाही पुलिस ने मामला दर्श कर लिया है आरोपी चिकला निवासी निलेश नाने उम्रा 28 वश सुन्दा टोला में डामबर सड़क के किनारे एक घर के पास मूँपर दुपटा बानकर अंधेरे में अपना स्तित्वा छिपा रहा था गोबरवाही पुलिस ने रात के गश्ट के दोरा निलेश को पकड़ा शराप पिकर वर लापरवय से वहान चलाने वाले चालकों के खिलाप पुलिस ने कारवय की ब्रामनी निवासी, देविदास धारगवे, उम्री निवासी, निकेश दहिलकर, सोनी निवासी, अंबादास राजेश्वर शराप पीकर बाइक चलाते हुए पाया गया दूरी पर 52 नदी के किनारे आले सूर ग्राम के वन परिस्टर शेत्र में पुलिस ने अवेद महुआ शराप भट्टी पर चापा मार कर एक लाग चोबिस हजार रुपे कमाल जब तक कर लिया इस कारवय में पुलिस ने आरोपियों को हिरासत में लिया है कपड़े की दुकान के बगल में गली में रखी बाइक अग्या चोष चोड़ी कर ले गया गटना साकोली पुलिस टेशन के पिंड के पार में गोविन राव आगाशी की घर के पास गटी इसकी कीमत 15,000 रुपे बताई जारी है साकोली पुलिस ने गटना दर्श कर ली रामनगर थाने के तहरे श्रीनगर निवासी प्रदीप टेम्भूनी कर उम्रा 45 वज सबजी लेने के लिए साइकल से मराटोली रोट से जा रहा था इसी बीज बोप्चे सीमेंट दुकान के आगे आटो चालक ने उसे पीछे से टकर मादी जिसमें वो घायल हो गया शिकायत पर रामनगर पुलिस ने मामला दर्श किया है तिरोडा थाने के तहित डाकराम सुक्री निवासी यश्वन्त पटले उम्रा 27 वज को इलाज के लिए के टीएस जीला सामने अस्पताल में भाति किया गया था इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई तिरोडा पुलिस ने आकस्मिक मृत्य का मामला दर्श किया है तिरोडा थाने के तहित माणवी निवासी टुमेश पिर्शेन उम्रत 30 वज गाउ में रिसेप्शन को जा रहा हूँ ऐसा बता कर खर से निकल गया माणवी गाउ की नदी में डूबने से उसकी मौत हो गई फिर्यादी दीपक नरिश चौधरी उम्रत 30 वज की शिकायत पर तिरोडा पुलिस ने आकस्मिक मृत्य का मामला दर्श किया है भंडारा कुंद्य जीला वासियों के लिए खुश खबर है अब आपका मन पसंद चैनल BS Crime India News अब आपके केबल नेटवर्क पर जी हाँ अपने केबल नेटवर्क के SN Channel नंबर 13 पर उपलब्द है BS Crime India News पर खेल, राजनिती, क्राइम, साहित्य वा अन्य खबरे प्रकाशित की जाती है हमारे साथ जूटने के लिए तथा हमारे चैनल में खबरे विज्यापन आदि के लिए संपर्क करे 8669151757 पर